अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. तो आज की रेसिपी है मटर आलू कीमा। तो बहुत ही क्विक सी रेसिपी है तो चलते हैं रेसिपी की तरफ़। एक पैन में मैंने हाफ़ कप oil लिया था, एक बड़ी इलायची और दो टुकड़े मैंने दालचीनी के डाल दिए हैं। एक मीडियम साइज़ का ऑनियन लिया था, उसको लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक कुक कर लिया था। फिर हमने इसमें one table spoon ginger garlic का पेस्ट डाल दिया था। दो मिनट तक मैंने इसे सौते कर लिया था, उसके बाद इसमें मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर डाल दिए थे चॉप करके। हम इसको सॉफ्ट होने तक कुक कर लेंगे। यहाँ पे जो मेरे टमाटर हैं वो सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें बेसिक मसाले ऐड कर देंगे। सब कुछ मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी। हाफ़ टी स्पून इसमें लाल मिर्च डाली है, वन टीस्पून इसमें मैंने सूखा धनिया डाला है, नमक हस्ब ज़रूरत डाला है, वन फोर टी स्पून इसमें मैंने हल्दी ऐड की है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैं कीमा ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी कीमा लिया है। अब हम इसको कलर चेंज होने तक पकाएँगे और मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमारे कीमे ने कलर चेंज कर लिया है। अब कीमे को हम कवर कर देंगे लो टू मीडियम हीट के ऊपर 20 से 25 मिनट तक पका लेंगे। ये अपने ही पानी में गल जाएगा कीमा। तो यहाँ पे 25 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। यहाँ पे मैंने एक कप मटर लिए हैं। अब मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स करके इसमें पानी ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैंने डेढ़ कप पानी लिया है क्योंकि हमारे मटर और कीमा अभी कच्चा है थोड़ा। तो अब हम इसे कुक कर लेंगे। मैं इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए लो टू मीडियम हीट के ऊपर कुक कर लूँगी कवर करके। तो यहाँ पे जो हमारे मटर है उसको पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर आलू ऐड कर देंगे। पानी नहीं ऐड करेंगे क्योंकि पानी ऑलरेडी है इसमें। यहाँ पे मैंने तीन आलू लिए थे, उसको इस तरह क्यूब्स में कट कर लिया था। अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स करके वापस कवर कर देंगे। अब हम इसे तब तक पकाएँगे जब तक हमारे आलू गल नहीं जाते और पानी जो है वो ड्राई नहीं हो जाता। तो यहाँ पे पानी ड्राई हो गया है, हमारे यहाँ पे आलू भी गल गए हैं। अब हम इसे ग्रीन चिली और coriander leaves के साथ गार्निश कर लेंगे और यहाँ पे हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। यहाँ पर मटर आलू कीमा जो है वो रेडी हो गया है। I hope you enjoy this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।